दिव्यांगजन सम्मेलन का आयोजन किया गया है और शैलेंद्र कुमार सोनकर इसमें शामिल हुए हैं। यूपी दिव्यांग विभाग के उपायुक्त हैं शैलेंद्र और TNP News से खास बातचीत भी उन्होंने की है। और दिल्ली में अठारहवीं वार्षिक दिव्यांगजन सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसमें हर राज्य के स्टेट कमिश्नर शामिल हुए हैं। इस मौके पर यूपी की ओर से दिव्यांग विभाग के उपायुक्त शैलेंद्र कुमार सोनकर भी शामिल हुए। हमारे संवाददाता शिवम पांडे ने उनसे खास बातचीत की है।
उत्तर प्रदेश दिव्यांग विभाग के उपायुक्त शैलेंद्र कुमार जी हैं। सर, आपने दिल्ली में अभी बैठक हुई है PWD के लेकर और किन किन मुद्दों पर बातचीत हुई है उसके बारे में थोड़ा
आ, मैं बेसिकली न्यायालय राज्य आयुक्त दिव्यांगजन में हूँ, डिप्टी कमिश्नर उत्तर प्रदेश, और अभी यहाँ पे मुख्य आयुक्त दिव्यांगजन भारत सरकार द्वारा अठारहवीं वार्षिक बैठक का आयोजन किया गया था दिल्ली में, जिसमें हर राज्य के स्टेट कमिश्नर डिसेबिलिटीज़ को रिप्रेजेंट करना था। तो मैं उत्तर प्रदेश को रिप्रेजेंट करने के लिए आया हुआ हूँ और ये बैठक कल व परसों हुई थी, जिसमें मुख्य रूप से right of persons with disabilities act 2016, दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016 के समस्त मुद्दों पर विशेष रूप से चर्चा हुई और मुख्य आयुक्त द्वारा ये निर्देश दिए गए कि सभी आयुक्त, राज्य आयुक्त अपनी शक्तियों का, विशेषकर जो न्यायिक शक्तियां हैं, क्योंकि हम लोगों को सिविल कोर्ट की भी पावर मिली हुई है। और ऐसे ही एक और था, वो लड़का एमसीए कर रहा था, नॉर्मल था, उसके आंखों में पटाखा लग गया, उसकी दोनों आंखों की रोशनी चली गई, कहीं से कोई इलाज नहीं हो सका। उसको भी मैंने रिहेबिलिटेट किया, उसको मैंने एमए करवाया प्राइवेट से, उसके बाद में बीएड करवाया, एमएड करवाया, पीएचडी में वो एनरोल हुआ। आज की तारीख में वो successfully as a teacher Moradabad में काम कर रहे हैं। ये सब चीज़ें बहुत खुशी देती हैं, प्रसन्नता देती हैं कि मैंने किसी के लिए शायद मैं कुछ कर पाया। मैं एक शेर अर्ज करना चाहूँगा, हीरे से शिफत है तो अंधेरे में मिलो, और धूप में तो कांच के टुकड़े भी चमक जाते हैं। क्योंकि अच्छे भले को तो काजू बर्फी खिलाने के लिए, पेस्ट्री खिलाने के लिए सब कुछ सारे लोग बुलाते हैं। बात तब है जब किसी बिगड़े को, किसी भूखे को आप रोटी खिलाओ।
तो ये थे उपायुक्त शैलेंद्र कुमार जी, जिन्होंने साफ तौर से कहा कि हर विकलांगों को हर बढ़ चढ़ कर हिस्सा दिलवाते हैं। Shivam Pandey, TNP news, Delhi.